राधे राधे, स्वागत है आपका हमारे चैनल Sangeeta tyagi vlogs में। आशा करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे एंड मस्त होंगे। तो आज मैं फिर से लेके आ गई हूँ आपके लिए बहुत ही यूज़फुल सी वीडियो। आज हम कुछ रेमेडीज़ शेयर करने जा रहे हैं जो कि हमारी दादी नानी अपने टाइम पर इसको यूज़ किया करती थी, क्योंकि पहले के टाइम में ना ही डाई होती थी और ना ही कोई मेहंदी इस तरीके की कोन वगैरह मिलती थी। तो वही इस तरीके की मेहंदी और डाई इसी तरीके से बनाती थी, जो कि अपने बालों में और हाथों में अप्लाई किया करती थी। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें, वीडियो को फुल वॉच करें। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम रेमेडी को बना लेते हैं।
चलिए बना लेते हैं डाई और मेहंदी। तो इसे बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर तीन चम्मच चीनी और दो चम्मच चाय पत्ती। तो आप चाय पत्ती आपको चीनी से एक चम्मच कम रखना है, तो ये रेशियो रखना है आपको। तो इस चीनी की जगह पर आप गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। तो जो मैंने चीनी और चाय पत्ती लिया है उसको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। अगर आप गुड़ ले रहे हैं तो उसको ग्रेट कर लें और इसी तरीके से चाय पत्ती में मिक्स कर लें। तो यहाँ ये दोनों चीज़ों को मैंने कर लिया है मिक्स। मिक्स करने के बाद हमें इस तरीके का कोई भी डब्बा लेना है, क्योंकि डब्बा थोड़ा जल जाता है तो आप वो डब्बा लें जो कि आप किचन में यूज़ नहीं करते। तो यहाँ मैंने एक दीपक ले लिया है, ये दीपक रखेंगे हम सेंटर में और इसी के साइड से हमने जो चीनी और चाय पत्ती लिया है वो डाल देंगे। और हमें लेना है इसके ऊपर रखेंगे एक कटोरी, क्योंकि हमें इसको थोड़ी सी हाइट देनी है तो हमने दीपक ले लिया है और दीपक के ऊपर रखेंगे हम ये वाला कटोरी। तो आप कटोरी ऐसा लीजिएगा कि जो कि डब्बे में ईजीली चले जाए। तो यहाँ देखिए जो चीनी चाय पत्ती हमने मिक्स करके रखा है वो हम इसके साइड में डाल देंगे। तो इसे हमें दीपक के साइड में डालना है, दीपक के ऊपर नहीं डालना है। तो जो भी आप बर्तन ले रहे हैं मतलब नीचे रखने के लिए, तो उसके ऊपर आपको चीनी चाय पत्ती नहीं डालना है। तो इस तरीके से मैं इसको क्लीन कर लूँगी कि दीपक के ऊपर हमें ज़रा सी भी चीनी नहीं डालनी है। उसके बाद जो कटोरी हमने लिया है तो वो कटोरी को इस तरीके से हम इसमें रख देंगे, मतलब दीपक के ऊपर रख देना है। उसके बाद हम लेंगे एक और कटोरी, और जो कटोरी है उसको सेंटर में करना है इस तरीके से, क्योंकि जो इसमें से चीनी एंड चाय पत्ती का जो ऑयल निकलेगा वो इस कटोरी में जाना चाहिए। उसके बाद इस तरीके का कोई भी एक कटोरी ले लेना है, ये जो भी बर्तन है जिससे कि ये डब्बा है अच्छे से कवर हो जाए। इसके बाद हमें लेना है आटा, जिससे कि हम इसको पूरा कवर कर देंगे। इसमें से कहीं से भी ज़रा सी भी एयर नहीं निकलनी चाहिए, मतलब जो तो यहाँ ये जो आटा लिया है इससे हम पूरा इस तरीके से कवर कर देंगे, जिससे कि इसमें से ज़रा सी भी एयर बाहर ना आए, क्योंकि जो इसमें ऑयल बनेगा ना वो सीधा कटोरी में जाए, बाहर ना निकले। तो आप थोड़ा सा आटा और बचा के रख लें कि अगर जब जैसे ये गर्म होता है, अगर कहीं से दिख रहा है आपको धुआँ निकल रहा है तो आप आटा वहाँ पर फिर से लगा दें। तो यहाँ मैंने इस तरीके से अच्छे से इसको कवर कर दिया है। उसके बाद हम इसको रख देंगे गैस के ऊपर।
तो यहाँ मैंने डब्बे को अच्छे से पैक कर दिया। पैक करने के बाद गैस के ऊपर रख दिया इस जाली को। जाली इसलिए रखा है क्योंकि डब्बा थोड़ा छोटा है, गैस पर अच्छे से फिक्स नहीं होगा, इसलिए हमने जाली के ऊपर रखा है। अगर आपके पास जाली नहीं है तो आप यहाँ पर स्टैंड का यूज़ कर सकते हैं, जिसमें कि हम जो गर्म बर्तन वगैरह रखते हैं उसका। तो यहाँ पर एक कटोरी जो हमने ऊपर रखा था उसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। इसमें पानी इसलिए डालना है जिससे कि हमें पता चल जाए कि मेहंदी अच्छे से बन रही है, जो ऑयल है, मैं जो चीनी चाय पत्ती का ऑयल है वो कटोरी में जा रहा है या नहीं। जैसे जैसे ये पानी गर्म हो जाएगा और इसमें छोटे छोटे से बबल्स आने लगेंगे तो हमारी मेहंदी अच्छे से बन के तैयार हो जाती है। तो मेहंदी इसमें बनने में दस मिनट लगते हैं, दस से पंद्रह मिनट लगते हैं और मेहंदी आपकी बन के तैयार हो जाती है। तो जैसे जैसे मैंने आपको बताया था, थोड़ा सा आटा आपको उठाकर रखना है। जहाँ भी आपको लगे थोड़ा सा एयर निकल रहा है वहाँ पर इस तरीके से इसको कवर कर दें और थोड़ा ध्यान से करें क्योंकि ये गर्म होने लगता है, तो इसलिए। तो ये देखिए इसमें जैसे अंदर गैस बन रही है ना तो कटोरी ऊपर की तरफ उठ रही है। तो यहाँ मैं एक कोई बर्तन ले लूँगी जिससे कि मैं इसको प्रेस कर दूँगी, जिससे कि ये ऊपर की तरफ ना निकले, क्योंकि जैसे गैस बनता है ना, अभी आटा जो है कच्चा है, अच्छे से इसको सिका नहीं है, मतलब टाइट नहीं हुआ है, इसलिए वो ऊपर की तरफ उठता है। जैसे ही ये टाइट हो जाएगा उसके बाद ये कटोरी ऊपर की तरफ नहीं आएगी। तो यहाँ जो मेरे को सामने दिखा, मेरे को सामने कप दिखा, तो मैंने कप का ही यूज़ कर लिया। आप यहाँ पर कोई भी बर्तन का यूज़ कर सकते हैं जिससे कि आप थोड़ा सा इसमें दबाव बना सकें, जिससे कि ये ऊपर की तरफ कटोरी ना उठे। तो यहाँ हमारा पानी भी अच्छे से गर्म हो गया और ये मेहंदी 10 मिनट में बनके तैयार हो जाती है। और ये हर्बल मेहंदी है, इससे आपको ज़रा भी कोई नुकसान नहीं होता, क्योंकि मार्केट से जो हम कोन वगैरह लाते हैं उसको जब हाथों में लगाते हैं तो किसी किसी को रैशेज़ हो जाते हैं, दाने हो जाते हैं छोटे-छोटे और बहुत दिक्कत करती है। तो आप इस तरीके की मेहंदी बनाकर आराम से लगा सकते हैं और इससे बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाता है। और इसी मेहंदी से हम बनाएंगे डाई, जो कि आप वीडियो में बने रहें। वीडियो पसंद आ रही है तो एक लाइक ज़रूर करें। तो चलिए यहाँ पर मेहंदी देखिए हमारी बनके तैयार हो गई है। तो मेहंदी हमारी बनके तैयार हो गई है। दस मिनट में मेहंदी बनके तैयार हो जाती है। तो गैस से मैंने इसको हटा दिया है, तो साइड में मैंने प्लेटफॉर्म पर रख दिया है। अब मैं इसको ओपन कर रही हूँ। तो ये अभी गर्म है, आप अगर बना रहे हैं तो इसको ठंडा होने दें, उसके बाद इसको ओपन करें। मैं वीडियो शेयर कर रही थी आपके साथ, इसलिए मैंने इसको गरम-गरम ही खोल दिया है। और जो कटोरी का पानी है उसको आप निकाल दें, उसके बाद इसको ओपन करें। तो दूसरी कटोरी से पानी निकालें, डायरेक्ट ना पलटे, नहीं तो जो अंदर मेहंदी का ऑयल आया है वो सारा निकल जाएगा। तो आप एक दूसरे बाउल से इस पानी को ख़त्म मतलब खाली कर दें इस कटोरी को, उसके बाद आप इसको ओपन करें। तो यहाँ देखिए मेहंदी हमारी बनके तैयार हो गई है। तीन चम्मच चीनी और दो चम्मच चाय पत्ती से इतनी सारी मेहंदी बनके तैयार हो गई है। आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं और कभी भी इसको यूज़ कर सकते हैं, ये जल्दी ख़राब नहीं होती। तो यहाँ एक चिमटे की हेल्प से मैं इसको अंदर से निकाल लूँगी। तो यहाँ देखिए कितनी सारी मेहंदी बनके तैयार हो गई है इस तरीके से।
तो इसको अभी हम होने देंगे थोड़ा सा ठंडा। गरम गरम हम इसको अप्लाई नहीं कर सकते, इसको थोड़ा सा ठंडा होना है। फिर उसके बाद हम इसकी बनाएँगे डाई और हाथों में लगाएँगे मेहंदी। तो किस किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं, वीडियो में बने रहें। तो यहाँ तक आए हैं तो आगे तक और देखिएगा वीडियो है।
तो यहाँ पर मैंने दूसरी कटोरी में मेहंदी को ट्रांसफ़र कर लिया क्योंकि वो वाला कटोरी बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था और थोड़ा सा मेहंदी मैंने इस बॉटल में भर के रख दिया है जिससे कि हम इसको आगे भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया, आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब भी ज़रूरत हो तब अप्लाई कर सकते हैं। और जो कटोरी में मेहंदी है, इसी से हम डाई और मेहंदी दोनों चीज़ बनाएँगे। तो सबसे पहले हम बना लेते हैं डाई। डाई बनाने के लिए चाहिए हमें दो चम्मच हल्दी और इसको अच्छे से रोस्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आप लोहे की कढ़ाई या फिर कोई भी ऐसा बर्तन ले लें जो कि आप ख़राब हो गया है, किचन में यूज़ नहीं करते। तो यहाँ इसको भून लेना है। तो जब भी हम बाहर से मार्केट वाले कलर, केमिकल वाले डाई वगैरह यूज़ करते हैं तो उससे क्या होता है, हमारे बाल को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है। जो थोड़े से ग्रे हेयर हैं वो और ज़्यादा ग्रे हो जाते हैं। तो अगर आप ये वाला रेमेडी अप्लाई करेंगे तो ये आपको ज़रा भी नुकसान नहीं करेगा और ना ही आपके और ज़्यादा ग्रे हेयर होंगे। तो इस रेमेडी को आप बनाकर रख सकते हैं, मतलब स्टोर करके रख सकते हैं और जब ज़रूरत हो तब आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और जब भी आप हल्दी को रोस्ट करें तो आप पास में ही खड़े रहें क्योंकि आग लगने का डर रहता है, थोड़ा सा ध्यान रखें क्योंकि ये जब ये जलता है तो जैसे ही इसमें इस तरीके से धुआँ उठने लगे तभी आपको फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। तो यहाँ जैसे इसमें कोयले जैसा बन रहा है, इसको आप रख देंगे गीले कपड़े के ऊपर, जो तवा है उसको गीले कपड़े के ऊपर रख दें जिससे कि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। नहीं तो क्या होता है ना, ये एक दूसरे में इस तरीके से जलाता रहता है, एक दूसरे मतलब हल्दी में एक दूसरे में ट्रांसफ़र होता रहता है। तो गीले कपड़े पर रखेंगे तो इसीलिए बहुत जल्दी ठंडा हो जाएगा। तो यहाँ देखिए हमारा जो हल्दी का पाउडर है वो बनके तैयार हो गया है और ये हमारे पास में रखा है मेहंदी। तो इसको हम डाल देंगे एक कटोरी में और उसमें ही ऐड कर देंगे मेहंदी। तो यहाँ पर मैंने हल्दी डाल दी है थोड़ी सी और थोड़ी सी डाल देंगे मेहंदी। तो ये मैं आपको बालों पर लगा के नहीं दिखा रही क्योंकि बालों पर आपको इतना समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं इसको हाथ पर लगा के दिखा रही हूँ जिससे कि आपको पता चले कि ये इसका कलर कितना अच्छा आता है। तो इसको इस तरीके से मिक्स कर देना, इसका अच्छा सा बैटर बना लेना है। जित जैसा थिक बैटर आप अपने बालों पर अप्लाई कर सकते हैं उतना थिक आप इसको रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं हाथ पर इस तरीके से एक सर्कल बना लूँगी और इसको दो से तीन मिनट ही रखूँगी, ज़्यादा देर नहीं रखूँगी। अगर आप इसको बालों पर अप्लाई कर रहे हैं तो कम से कम आधा घंटा या पंद्रह मिनट इसको रखना है। उसके बाद नॉर्मल पानी से वॉश करना है, शैम्पू साथ में यूज़ नहीं करना है। तो यहाँ देखिए ये थोड़ा सा सूख गया है, अब मैं इसको वॉश कर दूँगी। वॉश करने के बाद मैं इसका आपको कलर दिखाऊँगी। तो यहाँ देखिए इसका ये कलर आ गया है इतना और ये ट्रांसफ़र नहीं होता है। तो जैसे कि मैंने बताया, जब भी आप बालों में लगाएं उसको वॉश करें तो नॉर्मल पानी से वॉश करें, साथ में शैम्पू का यूज़ नहीं करें। धीरे धीरे और ज़्यादा डार्क कलर
इसमें आ जाता है। आई होप ये वाला ट्रिक आपको पसंद आ रहा होगा। तो चलिए ये तो हो गया हमारा डाई। अब हम बना लेते हैं मेहंदी। तो यहाँ पर मेहंदी बनाने के लिए हमें जो हमने मेहंदी बनाया है चीनी चाय पत्ती का वो ले लिया है। इसमें डालेंगे थोड़ी सी रोली। तो यहाँ पर रोली डाल देंगे। अगर आप इसको आ, मतलब डिज़ाइन वाला मेहंदी बनाना चाहते हैं, मीन्स कोन से लगाना चाहते हैं, तो आप इसमें थोड़ा सा मैदा डाल दें और इसे थिक सा पेस्ट बना लें, जैसा कि आप कॉर्न में फिल कर सकें। तो जो मैंने हल्दी और जो सॉरी हल्दी नहीं रोली और मेहंदी लिया है, इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। इसके बाद अपने हाथों पर ईयरबड की हेल्प से मैं अप्लाई कर दूँगी। तो यहाँ पर जैसे कि मैंने बताया कोन बना रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा मैदा ऐड कर दें, जिससे कि वो थिक सा पेस्ट बन जाए और कोन में आप इसको इजीली फिल कर पाएँ और अच्छे से डिज़ाइन बना पाएँ। तो यहाँ मैं इसको लगा लूँगी। लगाने के बाद आप इसको आधा घंटा रखना है, जैसे ये सूख जाए इसको वॉश कर देना है। तो यहाँ पर जब आप इसको वॉश करेंगे तो इसका कलर बहुत ज़्यादा लाइट होगा, बट धीरे धीरे बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगा। मतलब जैसे जैसे टाइम होता जाएगा वो डार्क हो जाता है। तो इस तरीके से आप मेहंदी लगा सकते हैं। और जिन लोगों को मेहंदी से एलर्जी है, मीन्स इसको रैशेज़ हो जाते हैं, दाने हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा ईचिंग होती है, तो वो ये लगाएंगे तो इससे ज़रा भी ईचिंग नहीं होगी और बहुत ही सुंदर सा मेहंदी का कलर बनके तैयार हो जाएगा। आई होप ये वाली रेमेडीज़ आपको पसंद आई होंगी। पसंद आई होंगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। राधे राधे, टेक केयर।